नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi। आप सभी ने कल मेरे साथ एक सेशन सुना था जिसमें मैंने यह बताया था कि इजराइल की तरफ से एक मिसाइल चला करके सीरिया की राजधानी दमस्कस में ईरान के एक कॉन्सुलेट को तहस नहस कर दिया गया था और उसके अंदर लगभग सात ईरानियन सेना के लोग मारे गए थे, सेना ईरान की कुद्स फोर्सेस के लोग मारे गए थे। अगर आपको यह ध्यान है तो हमने ये सेशन किया है, आप चाहें तो जाकर इसे एक बार और रिहर्सल करके देख सकते हैं। हालांकि यूट्यूब ने इसको भी अपनी तरफ से कुछ ना कुछ करके इंटरफेयर कर दिया था। हमने आपको यह कहा था कि अगले 48 घंटे के अंदर रिटेलिएशन हो सकता है। अगले 48 घंटे में रिटेलिएशन की पूरी उम्मीद थी, वो तो नहीं हुआ। 48 घंटे भी फिलहाल लेकिन चल ही रहे हैं। ऐसी स्थिति में ईरान की तरफ से अमेरिका को संदेश मिल गया है कि भैया सुनो, आप इस जंग से दूर रहना, मैं बदला लेने की तैयारी में हूं। अब बड़ा सवाल यह है कि इजराइल तो इटसेल्फ अमेरिका का ही माउथ पीस है। ऐसी स्थिति में अमेरिका से कहा जा रहा है कि आप दूर रहना, यह बिल्कुल हमें उस युद्ध की याद दिलाता है जो अक्सर हमने टीवी पर देखे हैं। टीवी पर अगर आपने किसी भी धारावाहिक को ध्यान से देखा हो, जो अपन जब बचपन में छोटे थे तब रामायण महाभारत के अंदर देवताओं और राक्षसों की लड़ाई दिखाई जाती थी, उसमें पहले एक चेतावनी का दौर होता था। चेतावनी से चेतावनी के धीरे धीरे चलते चलते थोड़ा वार्म अप होता था और उस वार्म अप में जब जबानी जंग चलती थी उसके बाद फाइनली तीर कमान चलने शुरू होते थे। कुछ वैसा ही यहां पर फील हो रहा है। अब जबानी जंग के साथ साथ धमकियां भेजी जा रही हैं। ईरान ने अमेरिका को चेतावनी दी है कि आप दूर रहिएगा, इजराइल से जब हम बदला लेंगे उस समय तो एकदम नजदीक मत आइएगा। ऐसी स्थिति में यह वाली खबर आगे बढ़ती है और बढ़ती क्या है, आपको हमने ये जानकारी दी है पहले, अगर याद हो तो आपको नहीं भी ध्यान है, आज आज ही का सेशन आप देख रहे हैं तो देख लीजिए। इजराइल ने ईरान की एम्बेसी या फिर कहिए कॉन्सुलेट था एम्बेसी के बिल्कुल नजदीक दमस्कस में सीरिया के अंदर, उसे उड़ा दिया था और उसमें इनके काफी बड़े सेना के कमांडर्स मारे गए थे। सुलेमानी का राइट हैंड टाइप का व्यक्ति मारा गया था, ठीक है ना। तो ये सात लोग मारे गए थे और जब सात लोग मारे गए तो आप सोचिए कि जो इनके सैयद खुमैनी हैं, जो ईरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता हैं, सर्वोच्च नेता हैं, वो इनकी अंतिम यात्रा में पहुंचे, परिवारजनों को ढांढस बताया, लोगों के अंदर एकदम मतलब जबरदस्त गुस्सा इजराइल के प्रति आया। इसी कारण से सुर्खियां बन गई कि ईरान ने अमेरिका को कहा है <clears throat> आप साइड में रहिएगा, हम इजराइल पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं। ये आप सुर्खियां देख सकते हैं, आप यहां पर सभी जगह Iran warn US step aside amid preparation to attack Israel, यानी पब्लिकली अब यह हो चुका है कि ईरान इजराइल पर हमला करेगा, अमेरिका से कह दिया है साइड में रहना भाई। अच्छा, इसी बीच में यूएस भी अपने आप को हाई अलर्ट पर डाल दिया है। एक तरह से तो ये अमेरिका को यह कहा गया है कि आप अलग रहना, इसका मतलब अमेरिका से कहा गया आप पर हमला नहीं होगा। लेकिन अगर इस लाइन को ध्यान से पढ़े तो इसका मतलब यह भी निकल रहा है अमेरिका इस धमकी के बावजूद हाई अलर्ट पर चला गया, यानी अमेरिका चुप तो रह नहीं सकता, और जब चुप नहीं रह सकता इसका मतलब अमेरिका को भी तैयार रहने की आवश्यकता है कि गोला उसकी तरफ भी आ सकता है। तो आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे कि अमेरिका तक मार करने की मिसाइलें हैं क्या ईरान के पास कि वो अमेरिका को टारगेट कर देगा। आज के सेशन में बहुत जरूरी है ये चीज। तीसरा, इजराइल ने इस दौरान क्या कर दिया। अब आप सोचकर देखिए कि इजराइल ने अपने देश में जीपीएस डिसेबल कर दिया है, यानी इंटरनेट के माध्यम से अगर आपको लोकेशन मालूम करनी है वो बंद कर दिया है। और तो और एक और चीज जबरदस्त तरीके से इन्होंने बंद की है, और वो क्या है, अपने 28 दूतावास दुनिया भर में इजराइल ने बंद कर दिए। ये कोई छोटी मोटी कहानी नहीं चल रही है, ये रियल लाइफ स्टोरी चल रही है आजकल के डेज में। 28 अपनी एम्बेसीज को क्लोज इजराइल ने इस डर से कर दिया है कि ईरान रिटेलिएशन लेगा। इसका मतलब यह हुआ कि अमेरिका और इजराइल दोनों तैयार हैं कि बदला तो होगा। अब वो बदला इजराइल देश पर होता है, अमेरिका देश पर होता है या उनके ठिकानों और एम्बेसी पर होता है, यह देखने वाली बात होगी। इस पूरी जानकारी को डिटेल से बताएंगे। उनका भले ही जीपीएस बंद हो, आपका इंटरनेट ऑन है तभी आप मुझे सुन रहे हैं। एक छोटा सा कष्ट करिए, सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है उसे जाकर क्लिक कर दीजिए। उसमें 0.19 सेकंड लगती है, मैं ज्यादा बोल गया हूं उतने देर में तो सब्सक्राइब हो जाएगा, और बेल आइकन दबा दीजिए। अपडेट भविष्य में जल्दी मिलेंगे और मेरा उत्साहवर्धन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो मध्य पूर्व में तनाव बढ़ा हुआ है। इजराइल और हमास के बीच पिछले छह महीने से जंग चल रही है। अक्टूबर से चले थे, अप्रैल निकलने को आया, लेकिन इनके बीच की शांति दुनिया ने यूएन के माध्यम से कराने के प्रयास किए, वो तो करा नहीं पाए। इसी बीच में इजराइल और ईरान भी अपना फ्रंटियर खोल दिए हैं। दोनों अपने अपने तरीके से अपने अपने को धमका रहे हैं कि हम तुम्हारा बदला लेंगे। इजराइल ने सैनिकों की छुट्टियां बंद कर दी हैं, लोगों ने पैनिक में ग्रोसरीज खरीदना शुरू कर दिया है, जीपीएस क्लोज कर दिए हैं, बॉर्डर सील कर दिए हैं। सारी तरह से इजराइल युद्ध की तैयारी की तरफ बढ़ गया है। आपको ध्यान दिला दें, इजराइल ने 1 अप्रैल के दिन सीरिया के अंदर दमस्कस में ईरान के दूतावास के बगल में ही ईरान का कॉन्सुलेट था, यानी वाणिज्यिक दूतावास था, उस पर इजराइल ने मिसाइल दागी, जिसकी वजह से वहां पर 7 ईरानियन मारे गए, जो कि कुद्स फोर्सेस के थे, जो कि एक प्रकार से समझिए कि ईरान की मोसाद थी, उसके कमांडर्स थे, वो वहां पर मारे गए। इन मारे हुए लोगों की जो शव हैं वो जब ईरान पहुंचे तो ये आप सैयद खुमैनी देख रहे हैं जो इनके साथ में हैं, और उनके लोग इनको देख करके इजराइल को भला बुरा कह रहे हैं। इनकी जब शव यात्रा निकली तो बड़ी संख्या में ईरानियन सड़कों पर थे और इजराइल के प्रति बड़ा ही नफरत का भाव था। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इजराइल ने इस हमले को माना ही नहीं है। इजराइल ने कहा है, इजरायली कमान मतलब इजराइल की तरफ से कोई सरकारी तो बयान आया ही नहीं है कि हमने मार दिया है।
वो कह रहे हैं कि ये कॉन्सुलेट नहीं था, ये कुद्स फोर्सेस का अड्डा था और कुद्स फोर्सेस को इजराइल एक आतंकी संगठन की तरह ही ट्रीट करता है और कुद्स फोर्सेस दूसरे देशों के अंदर एजेंडा चलाती हैं ईरान के लिए और उसके ऊपर फायरिंग हुई है। यह सरकारी बयान नहीं है, एक कमांडर की तरफ से दिया गया बयान है। उन्होंने इसे कॉन्सुलेट या एम्बेसी माना ही नहीं है, बोले नहीं इसी तरह से हमने कर दिया है। लेकिन यहां पर ईरान की तरफ से जब धमकियां दी जा रही हैं तो इजराइल ने भी पलटकर ईरान को धमकी दे दी है कि यदि कोई भी तरीके से तुमने हमें नुकसान पहुंचाने का सोचा तो उसके घातक परिणाम होंगे। इसका मतलब जुबानी जंग भी जंग की शुरुआत से पहले बहुत तेजी से चल रही है। इतने हालात हैं कि ईरान के अंदर अमेरिका और इजराइल के लक्कड़ों को, मतलब के नाम से फ्लैग्स को लक्कड़ों से लपेटकर घसीटा जा रहा है, जिस प्रकार से उन्हें पनिशमेंट दिया जा रहा हो, इस प्रकार की पिक्चर्स शो हो रही हैं। ईरान के अंदर बहुत सारी जगह पर इजराइल के सैन्य कमांडरों के मोस्ट वांटेड के नाम की तस्वीरें लगी हुई हैं, लोग उन्हें देख रहे हैं। इतना ही नहीं, ऐसे ऐसे वीडियोस जारी किए गए हैं जिसमें कि कुछ पुराने वीडियोस का संकलन करके दिखाया गया है कि ईरान को हल्के में मत लेना, इसके पास तमाम प्रकार की मिसाइल्स हैं, तमाम प्रकार के ड्रोन्स हैं और ये कभी भी किसी भी अड्डे को टारगेट कर सकता है। कुछ इस तरह से ईरान की तैयारियों को दर्शाते हुए मिडिल ईस्ट ऑब्जर्वर में एक वीडियो पोस्ट किया गया कि ये लोग पूरी तरह से प्रिपेयर हैं, जब चलाएंगे एक ही बार में तहस नहस कर देंगे। अब इतनी बातें अगर हो रही हैं, ईरान इतना तैयार है, इस तरीके से तैयारी कर रहा है, तो बड़ा सवाल यह बनता है कि ईरान ने अपने मन में अगर इजराइल से बदला लेने की ठानी है तो उसे यह भी पता होगा कि इजराइल के पीछे अमेरिका खड़ा है। ऐसी स्थिति में ईरान ने पहला पैगाम अमेरिका को भेजा। बड़ा सवाल है, क्या अमेरिका मान जाएगा क्या? क्या अमेरिका ईरान की धमकी को सीरियसली ले लेगा क्या? अब यह बात बड़ी इंटरेस्टिंग हो जाती है, और इंटरेस्टिंग क्यों हो जाती है? जब अमेरिका के अंदर इस बात का हाई अलर्ट जारी कर दिया जाता है कि ईरान रिटेलिएशन कर सकता है। अगर आपको हल्का सा भी मैप ध्यान में आ रहा हो तो मिडिल ईस्ट में ईरान है और वो एक कोने में जाके अमेरिका बैठा हुआ है, पैसिफिक अटलांटिक उनके बीच में अमेरिका बैठा हुआ है। तो बोले इतनी दूर तक तो इनकी मारक क्षमता ही नहीं होगी, तो ये लोग मार कैसे लेंगे? अब आपको मैं यही बता रहा हूं, फिर अमेरिका डर क्यों रहा है, मैं आता हूं।
We are being told by a senior administration official that the U.S.
आप यहां पर अमेरिकी न्यूज चैनल सीएनएन के अंदर हो रही इस न्यूज लाइव रीडिंग को देख सकते हैं, जिसमें यूएस में हाई अलर्ट है, ये न्यूज चैनल्स में चल रहा है कि यूएस के लोग हाई अलर्ट पर हैं कि ईरान रिटेलिएशन कर सकता है, ईरान बदला ले सकता है।
is currently on high alert and is actively preparing for what they assess to be a significant attack by Iran that could come within the next week or so. Uh, this Iranian attack was foreseen in response uh, to that Israeli airstrike that we saw in Damascus that ended up killing multiple top Iranian commanders.
अब ये न्यूज में बार-बार एक ही तरीके की बात कि अगले हफ्ते में किसी भी समय पर ईरान हम पर हमला कर सकता है।
So U.S. and Israeli officials are told have been in close contact, uh, preparing for what they see.
अमेरिका को चिंता क्यों है? मतलब अमेरिका को डरना तो चाहिए ही नहीं। अब मैं आपको वो कारण तक लेके चलता हूं कि अमेरिका का डर का कारण क्या है। देखिए, असल मायने में जब आप मिडिल ईस्ट की तरफ पहुंचते हैं, जो फारस की खाड़ी है यानी कि पर्शियन गल्फ जो है, उस पर्शियन गल्फ में ईरान के जस्ट सामने वाला जो क्षेत्र है ना, उस क्षेत्र को अगर आप ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि यहां पर बहुत सारे अमेरिकी ठिकाने हैं। अमेरिका अमेरिका में ही बैठा हुआ नहीं है, पूरी दुनिया में। हम एक बार इस पर और सेशन करेंगे, दो ढाई साल पहले भी किए थे एक सेशन कि अमेरिका इतना पावरफुल क्यों है, क्योंकि उसने मिडिल ईस्ट में बहुत सारी देशों में अपनी ट्रूप्स बैठाई हुई हैं, बहुत सी जगह उसके एयर बेसेस हैं, बहुत सी जगह उसकी सेना बैठी हुई है, बहुत सी जगह जहाज पानी में खड़े हुए हैं। ऐसी स्थिति में अगर ईरान ने अमेरिका को नुकसान पहुंचाने के लिए किसी देश में अमेरिकी ठिकाने पर हमला कर दिया, नंबर एक। नंबर दूसरा, अमेरिकी दूतावास दुनिया के लगभग हर कोने में खुले हुए हैं। अगर किसी दूतावास को टारगेट कर दिया तो यह अमेरिका की बहुत बड़ी बेइज्जती होगी। अमेरिका हर देश में वही सुरक्षा और सुविधा उपलब्ध नहीं करा सकता। फॉर एन एग्जाम्पल, अमेरिकी दूतावास अगर पाकिस्तान में है और ईरान अमेरिका के दूतावास को पाकिस्तान में टारगेट कर दे तो इसका कोई जवाब देने वाला नहीं होगा। और मुझे जिस चीज का सबसे ज्यादा प्रबल संभावना लगती है वो ये है कि ईरान डायरेक्ट वॉर में नहीं इन्वॉल्व होगा। मैं इस कटिंग को निकाल लेना, जब ये दो चार दिन के अंदर न्यूज आएगी उस समय देखिएगा। मेरा प्रिडिक्शन मैं बता रहा हूं, क्योंकि पांच पांच महीने पहले मैंने प्रिडिक्शंस दिए थे, वो आज सही हो रहे हैं। मैं फिर से एक प्रिडिक्शन दे रहा हूं, मुझे जो लगता है संभव है कि ईरान आने वाले समय में अमेरिकी दूतावास को, कॉन्सुलेट को, इजरायली दूतावास और कॉन्सुलेट और इनके जो नागरिक हैं दुनिया भर में, उनको किसी ना किसी प्रकार से क्षति पहुंचाने का प्रयास कर सकता है। हालांकि अमेरिका का कोई भी व्यक्ति या अमेरिकी कॉन्सुलेट, सिमिलरली इजरायली व्यक्ति और उनका कॉन्सुलेट और एम्बेसी अगर किसी भी प्रकार की क्षति में पहुंचते हैं तो इसका परिणाम अमेरिका और इजराइल पर हमले के समान ही माना जाएगा। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ईरान के समर्थन में लोग तब खड़े हो पाएंगे, बिकॉज सब जो सब जगह यूएन में जब चर्चा हुई इस बात पर कि ईरान के कॉन्सुलेट पर हमला हुआ है, यह वियना कन्वेंशन का उल्लंघन है। ऐसी स्थिति में संभव है कि ईरान के द्वारा भी यही सेम काम करना, यह कहा जा सकता है कि इन्होंने टिट फॉर टैट किया है, इन्होंने किसी पर हमला नहीं किया है, और इस तरह से मामले को न्यूट्रलाइज किया जा सकता है। यह तो तय है कि ईरान बदले के बिना तो नहीं रहेगा। आप सोचिए, सुलेमानी या फिर उनका जो बम बनाने वाला जो व्यक्ति था, जो न्यूक्लियर बम बनाने वाला फकीर जादे जो था, वैज्ञानिक था, उनकी मौत का भी इजराइल से बदला उन्होंने हमास को उकसाकर गाजा से सात अक्टूबर के दिन सात अक्टूबर के दिन इजराइल में हमला करा के बदला लिया था। ईरान बदला तो जरूर लेगा, लेकिन तरीका और समय वो खुद तय करेगा। ईरान का बदला तय है, ये अमेरिका और इजराइल भी जानते हैं, लेकिन कब और कैसे होगा ये ईरान तय करेगा। ये मैसेज भी अब इन लोगों को समझ में आ गया है, क्योंकि ईरान ने इजराइल को बहुत नुकसान पहुंचाया और इस बार ईरान ने जो इजराइल को सात अक्टूबर के हमले से नुकसान पहुंचाया, उसकी परिणति में गाजा को तो बहुत नुकसान हुआ, गाजा का तो आधा मामला साफ हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी ईरान को डायरेक्ट कोई नुकसान अभी तक नहीं पहुंचा है और अगर ऐसी ही शैडो और प्रॉक्सी वॉर ईरान लीड करता है तो वो एक लंबे समय तक इनका दुश्मन बनके आगे बढ़ता रहेगा। ठीक है, यही बात है कि जो खमेनेई हैं उनकी तस्वीरें लगा करके लोग लिख रहे हैं कि अमेरिका ने प्रॉमिस कर दिया है कि वो ईरान के अटैक को, मतलब ईरान पर जब ईरान जब बदला लेगा इजराइल से तब वो बीच में नहीं बोलेगा। हालांकि ट्विटर ने इस बात का तुरंत खंडन भी कर दिया कि नहीं नहीं साहब, ऐसा कुछ भी हुआ नहीं है। अमेरिका के साथ एक और बड़ी चुनौती इन दिनों उकसी है और वो क्या है, आपको पता है कि अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं। बाइडेन, बाइडेन की पार्टी के डेमोक्रेट्स, ट्रंप की पार्टी के रिपब्लिकन्स, दोनों की दोनों लोग फिलहाल अमेरिका की नीतियों पर लेकर सवाल उठा रहे हैं। अमेरिका ने जब इजराइल और हमास चल रहा था तब इजराइल का साथ देकर के दुनिया भर में एक क्रिटिसिज्म भी झेला था और वो इस बात का था कि अमेरिका के दिए हुए वेपन्स से इजराइल ने जब गोले गाजा पर दागे तो उससे बहुत से मासूमों की जान गई, हजारों की संख्या में बच्चे मारे गए, बहुत सारे लोग जो इनोसेंट थे, जिन्हें यह नहीं पता था कि युद्ध उनकी वजह से हुआ है, वो भी इसके अंदर मारे गए थे। हालांकि इजराइल ने इसे एक्ट ऑफ वॉर कहा था कि हम पर जब हमला हुआ है तो रिटेलिएशन में हम हमास को मार रहे हैं और कोलेटरल डैमेज में उनके लोग मर रहे हैं। लेकिन अमेरिकी वेपन्स के चलते इजराइल ये सब कर पाता है, इसके चलते बाइडेन को अपने ही देश में काफी ज्यादा प्रतिक्रियाएं झेलनी पड़ रही हैं। अपडेटेड खबर यह है कि वो नैन्सी पेलोसी जो बाइडेन के कहने पर चीन से पंगा लेने के लिए ताइवान चली गई थी, उन तक ने बाइडेन से कहा है कि मैं डेमोक्रेट्स के साथ हूं, आप इजराइल को वेपन नहीं बेचेंगे। यहां पर यह खबर इस समय लीडिंग खबर में है, 9 घंटे पहले की खबर में है। नैन्सी पेलोसी उन 40 सांसदों के ग्रुप में शामिल हो गई हैं जो राष्ट्रपति से कह रहे हैं कि आप इजराइल को वेपन नहीं बेचेंगे। यानी अमेरिका में बाइडेन को अपने ही सांसदों की प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ रहा है। वो लोग अमेरिकी राष्ट्रपति से कह रहे हैं कि आपने इजराइल को वेपन दिए, इजराइल उन वेपन से उस पूरे क्षेत्र के अंदर कोहराम मचा के रखा है। ऐसी स्थिति में ये लोग चाहते हैं कि इजराइल को रोकने के लिए अमेरिका वेपन की सप्लाई रोके, और यह खबर वर्तमान में बड़ी खबर है और बाइडेन को यह चुनाव में एक बड़ी चुनौती मिलेगी। ऐसी स्थिति में बाइडेन ने बीच का रास्ता निकालते हुए फिर से कतर को याद किया है। कतर को याद करके कहा है कि भैया सुनो, आप जैसे पहले मध्यस्थता करवाए थे अमेरिका और अफगानिस्तान के बीच, जैसे मध्यस्थता करवाए थे इजराइल और हमास के बीच में बुला करके युद्धबंदियों को एक्सचेंज करवाया था, वैसे ही फिलहाल ईरान और इजराइल के बीच में आप मध्यस्थता करवा दीजिए, इन्हें बुला लीजिए दोहा के अंदर ताकि यह मामला न्यूट्रलाइज हो जाए। ऐसी स्थिति में कतर से अमेरिका ने और इजिप्ट से अमेरिका ने रिक्वेस्ट की है कि दोनों देशों को बुला करके शांति करवा दो। ऐसी स्थिति में अंदर की बात बताई जा रही है कि बाइडेन ने इजराइल से साफ शब्दों में कहा है, बीवी कहा जाता है नेतन्याहू को कि मैं आपका साथ नहीं दूंगा, ऐसा कहा जा रहा है। यानी बाइडेन इजराइल के या नेतन्याहू के रवैये से अमेरिका इस समय परेशान खुद से बताए जा रहे हैं। खैर, फिलहाल के लिए इजरायली हमले गाजा पर रुके तो नहीं हैं, लेकिन इस बीच में नेतन्याहू ने क्या किया है, तो बड़ा अपडेट यह है कि इजराइल ने ईरान की तरफ से संभावित हमलों को ध्यान में रखते हुए अपने 28 दूतावास जो दुनिया भर में हैं उन्हें कल बंद कर दिया था। 28 दूतावास, क्योंकि कल कुद्स डे था, कल कुद्स डे था, कल की ही संभावना सबसे ज्यादा थी फ्राइडे के दिन जब रमजान का आखिरी जुम्मे की नमाज और उसके साथ साथ कुद्स डे कहा जा रहा था कि इसी दिन ईरान बदला लेगा और बदले में इजराइल भी जानता है कि उसकी एम्बेसीज या कॉन्सुलेट को टारगेट किया जा सकता है। ऐसी स्थिति में जहां जहां उन्हें संभावित खतरा लगा उस जगह पर उन्होंने अपनी एम्बेसीज को क्लोज कर दिया। इसी के साथ साथ एम्बेसी क्लोज करने के इन्होंने अपने देश में रहने वाले लोगों के सभी व्हीकल्स और मोबाइल्स के जीपीएस ऑफ कर दिए। यानी कि यहां पर भी अगर स्विगी जोमेटो चल रहा होगा, ओला उबर चल रहा होगा, तो वो अपनी लोकेशन तक नहीं पहुंच पा रहा होगा, क्योंकि इजराइल ने अपने देश में कोई भी ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग मोबाइल के थ्रू ना हो पाए, इंटरनेट के थ्रू ना हो पाए, इसको सुनिश्चित करने के लिए जीपीएस क्लोज कर दिए हैं और लोगों को पूरी तरह अलर्ट में भेज दिया है। यहां तक भी कहा गया है कि सभी लोग सतर्क रहें। इनके द्वारा वॉर की सतर्कता वार्निंग जारी करते ही इजरायली लोगों ने अपने अपने घरों में ग्रोसरीज का या फिर खाने के जो भोजन की सामग्री है, पैसा है, इनको स्टोर करना शुरू कर दिया है। ऐसी ही एक तस्वीर एक सुपरमार्केट से सामने आई जिसमें बड़ी संख्या में इजरायली नागरिक दिखाए जा रहे हैं।
לראות, כמו שהשר קצת
हालांकि हम इस वीडियो की सत्यता की पुष्टि नहीं करते हैं।
אנחנו כן יכולים לראות תורים מאחוריי של אנשים שמגיעים מהמחוזות, 50, 61, וגם תורים אחרים, אבל לא נרשמה פעילות חריגה.
यह वीडियो इंटरनेट पर बड़ी तेजी से सर्कुलेट हो रहा है। संभव है एआई के टाइम पर यह फेक वीडियो हो या हो सकता है कि यह पुराना वीडियो हो, लेकिन जो वीडियो सोशल मीडिया पर इस समय तैर रहा है वो ये है कि इजरायली लोग सुपरमार्केट में बड़ी तेजी से खरीद करते हुए दिखाई दे रहे हैं और वो अपने अपने घर में युद्ध को ध्यान में रखते हुए सामान ले जा रहे हैं और वो ये मान रहे हैं कि जब इस तरह की स्थितियां बन गई हैं तो संभव है कि युद्ध कभी भी शुरू हो जाए, हम पूरी प्रिपरेशन के साथ अपने लोगों को रखे हुए हैं।
למעט צריך לומר באופן מינימלי, בגלל טואלט, מוצרים יבשים בסיסיים, כנראה לא חסר מהפכות בסופר, הרגע דיווחת נזרקת קניות לבעלה.
अब 48 घंटे के समय को अगले पांच दिन तक बढ़ा दिया गया है। कुछ लोगों का कहना है कि रमजान खत्म होने के बाद भी ईरान बदला ले सकता है, लेकिन अगले पांच दिन का कोई खबर तो नहीं है, मतलब कोई लॉजिक तो नहीं है, लेकिन खबर जरूर है कि अगले पांच दिन में ईरान ड्रोन्स और अपनी क्रूज मिसाइल्स के साथ बदले की कार्रवाई कर सकता है। हम तो इसी अपडेट में हैं कि इनके बीच में कोई शांति की सूचना आए, वापस से इजिप्ट और कतर निकलकर आए और इस गल्फ के अंदर शांति स्थापित करें। कारण बहुत बड़ा है, अगर इस अशांति के दौर में इजराइल और हमास या इजराइल और गाजा पट्टी, उससे इकोनॉमी पर बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ा था। थोड़ा असर इस बात का जरूर पड़ा था कि उनके समर्थन में हूतियों के द्वारा यमन में रेड सी पर हमले किए गए थे, जिससे ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो गया था। लेकिन अगर ईरान और इजराइल के बीच कंफ्लिक्ट शुरू हो जाता है तो समझिए गल्फ वापस से युद्ध में धुलस जाएगा। और ऐसी स्थिति में ईरानी अमेरिकी ठिकानों पर अगर हमला कर दिए तो ईरान को अफगानिस्तान की तरह बॉम्बार्डमेंट से कोई नहीं बचा पाएगा। और ऐसी स्थिति में ईरान में हुई कोई भी अशांति स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज और पर्शियन गल्फ फारस की खाड़ी में पूरी तरह से ट्रांसपोर्टेशन को प्रभावित कर देगा। और ट्रांसपोर्टेशन का प्रभावित होना तेल की आपूर्ति जो भारत लगभग 60 परसेंट गल्फ से करता है उसको बाधित कर देगा। ना केवल भारत की तेल की आपूर्ति बल्कि बहुत से देशों की देशों की तेल आपूर्ति बाधित होगी और ऐसी स्थिति में महंगाई बहुत चरम तक पहुंच जाएगी। तेल की आपूर्ति का बाधित होना बहुत सी चीजों को प्रभावित करेगा और ऐसी स्थिति में भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे जैसे हालात फिर से बन सकते हैं। ये स्थितियां दुनिया भर के लिए बहुत घातक हो सकती हैं। 99 जैसे हालात बन सकते हैं क्योंकि गल्फ वॉर के दौरान ही ऐसे हालात तब बने थे। हम यही सब दुआ करते हैं कि जितनी भी बड़ी पावर्स हैं वो आकर के इनके बीच में मध्यस्थता करवाएं और इस मामले को किसी ना किसी प्रकार से सॉल्व करवाएं। बाकी आपको इस विषय पर क्या लगता है अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। जाते जाते एक छोटी सी जानकारी इतनी सी है कि आप इस चैनल पर जहां इसे सुन रहे हैं वहां एक सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, उसे क्लिक कर दीजिए जिसका कोई चार्ज नहीं है। और जिन्होंने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है, जो लगभग अट्ठावन फीसदी हमारे व्यूअर्स हैं, उनका दिल की असीम गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस विषय पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और यदि आप में से कोई विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ा है तो मेरे एक अन्य प्लेटफॉर्म Apni Pathshala one day examinations पर उत्तर प्रदेश पुलिस री एग्जामिनेशन की तैयारी करवाई जा रही है, जाकर के आप उसे फॉलो करें। और अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो बिहार पीसीएस और यूपी पीसीएस को लेकर हमारा एक और अन्य चैनल Apni Pathshala पीसीएस पर निरंतर क्लासेस मेरी टीम ले रही है, बेहतरीन कंटेंट है, जाकर उसका लाभ सुनिश्चित करें। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित और सम्मानित महसूस करें। बहुत बहुत धन्यवाद।